Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel and PadhRe Chemistry app पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे GATE 2024 का जो आपका एग्जाम हुआ था उसका डिटेल सॉल्यूशन हम डिस्कस करेंगे। ये हमारा GATE 2024 के सॉल्यूशन का पार्ट नंबर वन है। इस पार्ट में हम मोस्टली Inorganic Chemistry के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। GATE 2024 में जो Inorganic Chemistry के क्वेश्चंस आए थे, चाहे वो एमएसक्यू टाइप के हों, चाहे वो एमसीक्यू टाइप के हों, चाहे वो एनईटी टाइप के हों। नेक्स्ट पार्ट में ऑर्गेनिक और फिर फिजिकल केमिस्ट्री का यानी कि डिटेल सॉल्यूशन आपको दिखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप GATE 2025 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या फिर CSIR NET जून या दिसंबर 2024 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हमारी ऐप का नाम है PadhRe Chemistry। यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल हैं CSIR NET, GATE, IIT JAM, CUET PG। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तैयारी करने के लिए तो आप एक बार ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद आप वहाँ पे फ्री डेमो लेक्चर चेक कीजिएगा। अगर आपको डेमो कंटेंट अच्छा लगता है तो आप कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। फीस भी हमारी बहुत ही अफोर्डेबल है। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप इन दोनों नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, ये जो सारे क्वेश्चन है ये ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर से ही मैंने लिए हैं, जो मास्टर क्वेश्चन पेपर आया उससे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन शुरुआत होता है question number 11, among the following the compound with with the lowest CO stretching frequency. Student बहुत ही ये वन मार्क्स का एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन था, है ना। यहाँ पे भी लिखता जाता हूं कि ये वन मार्क्स का और एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन था। बहुत सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट। इस क्वेश्चन को आप रिलेट कर सकते हैं ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड से, मेटल कार्बोनिल से इसको रिलेट किया जा सकता है। स्टूडेंट हम सभी को ये पता होता है कि ये आपका मेटल और सीओ की जब हम बात करते हैं, सीओ कार्बोनिल, सबसे पहले वो क्या करता है, है ना, थ्रू सिग्मा बॉन्ड अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर देता है मेटल को। सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर देता है मेटल को। अब होता क्या है ना कि ये जो आपको पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, ये इसको यहाँ कार्बन के पास जाता है तो सीओ बॉन्ड जो है यहाँ से डबल से ट्रिपल की तरह आपको दिखाई देता है। बट अब होता क्या है, अगर इस मेटल के पास भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, अगर इस मेटल के पास भी इलेक्ट्रॉन है, तो ये मेटल क्या करने लग जाती है, वापस से सीओ को इलेक्ट्रॉन डोनेट करने लग जाती है। इसीलिए सीओ को पाई एक्सेप्टर लिगेंड भी बोला जाता है। सबसे पहले देखो सिनर्जिक बॉन्डिंग है, ट्वेल्थ क्लास में आपको पढ़ाना स्टार्ट कर दिया जाता है। सबसे पहले सीओ ने अपना सिग्मा डोनेशन के थ्रू इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट किया। अब होता क्या है, अगर इस मेटल के पास भी इलेक्ट्रॉन की अवेलेबिलिटी है तो ये मेटल वापस से इसके पाई स्टार में इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना स्टार्ट करेगा। अगर इसके एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो ये जो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर होता है, है ना, सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी इसको आप बोल सकते हैं। देखिए बेसिकली जो ये सीओ बॉन्ड है ना, जैसे अब तो ये ट्रिपल बॉन्ड है, अगर इसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी इसके एंटी बॉन्डिंग में तो बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज करेगा। बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज करने का मतलब ये होता है स्टूडेंट, जो सीओ बॉन्ड है वो आपका वीक हो जाएगा। अगर सीओ बॉन्ड वीक हो गया तो सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज कर जाएगी, सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज कर जाएगी। अगेन देखिए बहुत ही सिंपल कंसेप्ट होता है। सिग्मा डोनेशन से इसने किया, ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर डोनेट कर रखा था इस कार्बन को। अब जैसे ही मेटल ने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करना स्टार्ट किया इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में, तो जो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर वो डिक्रीज कर जाएगा, सीओ बॉन्ड वीक हो जाएगा। अगर सीओ बॉन्ड वीक हो गया तो सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज कर जाएगी। अब देखो, अब यहां पे अगर आपसे पूछा था लोवेस्ट कि लोवेस्ट सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कब होगी, तो वो तब होगी, देखो मेटल के पास जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहेगी ना, ये जो आपका मेटल है और इस मेटल के पास जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहेगी उतना ज्यादा सीओ का बॉन्ड ऑर्डर, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अगर बढ़ेगी तो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज कर जाएगा। अगर सीओ का बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज कर जाएगा तो फिर सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज कर जाएगी। अब देखो यहाँ सीओ के पास कोई चार्ज नहीं होता, एमएन के ऊपर प्लस वन का चार्ज है, तो मेटल तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, है ना, प्लस वन होने का मतलब है मेटल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसके ऊपर तो कोई चार्ज नहीं होता, यहाँ पे माइनस वन है। ऐसा क्वेश्चन जैम में हर ही साल पूछा जाता था। यहाँ पे भी जीरो चार्ज है, यहाँ पे भी आपका जीरो चार्ज आप मान सकते हैं। तो स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी में आपको क्या दिखाई दे रहा है, मेटल के ऊपर नेगेटिव चार्ज दिखाई दे रहा है। अगर मेटल के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मेटल डोनेशन करेगा और मेटल के डोनेशन करने से सीओ बॉन्ड वीक हो जाएगा, एमसी बॉन्ड स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पे आपसे लोएस्ट सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी पूछी है, तो मेटल के पास जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी उतनी कम सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number B. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था और होप कि आप सभी ने इसको अच्छे से अटेम्प्ट भी किया होगा। इस क्वेश्चन का correct answer option number B आना था, वन मार्क्स का एमसीक्यू क्वेश्चन था। ठीक है, चलिए भाई अगेन देखो इस पेपर में ज्यादातर यही देखने को मिला, mostly question coordination chemistry and organometallic chemistry से पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगेन ये क्वेश्चन भी आपका वन मार्क्स का एमसीक्यू ही था, वन मार्क्स का एमसीक्यू ही था, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट। ग्राउंड स्टेट आपको बताना है chromium H two O six and plus two. तो यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं क्रोमियम प्लस टू की, और जब आप क्रोमियम प्लस टू की बात करते हैं इसका मतलब होता है डी फोर, और वाटर है इसलिए हाई स्पिन, वाटर है इसलिए हाई स्पिन। सबसे पहले आप इसकी ग्राउंड स्टेट टर्म निकाल लीजिए, तो वो कैसे निकलेगी भाई आप सभी को पता होना चाहिए। यहाँ पे प्लस टू होता है, यहाँ पे प्लस वन, ये जीरो, ये माइनस वन, ये माइनस टू। तो यहाँ पे हमें चार इलेक्ट्रॉन भरने हैं, एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे और फोर्थ आपने भरा यहाँ पे। ठीक है, अब अगर आप इसको देखते हैं स्टूडेंट, तो इसकी अगर आप कैपिटल एल की वैल्यू निकालेंगे, ये टू हो जाएगी कैपिटल एल, ये एल वन आना था और यहाँ पे माइनस वन हो गया, तो कैपिटल एल की वैल्यू आपको टू नजर आ रही है, ठीक है। एंड अगर हम देखें यहाँ पे स्पिन क्वांटम नंबर चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए ये आपका टू हो जाएगा, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उसका वन बाई टू। अगर हम यहाँ पे स्पिन मल्टीप्लिसिटी देखते हैं, that is two S plus one, two into two plus one अगर आप करते हैं तो that is five, है ना। और एल अगर टू है तो आपकी जो यहाँ पे आ जाएगी that is D. तो हमारे पास अगर आप देखेंगे ये आपका five D state, five D आ गई है। अब देखो, अब मेन बात हमें ये देखनी कि ये किस तरीके से स्प्लिट होगा, है ना। फाइव डी तो ये बात तो समझ में आ गई, फाइव डी है। अगर फाइव डी है तो दो ऑप्शन तुरंत आप एलिमिनेट कर सकते हैं। यहां पे आपको सिक्स नजर आ रहा है और यहां पे आपको सिक्स नजर आ रहा है। स्पिन मल्टीप्लिसिटी सिक्स नहीं हो सकती, स्पिन मल्टीप्लिसिटी सिक्स नहीं हो सकती, वो फाइव होगी, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट, अब आप, आपको ये देखना है कि ये जो फाइव डी है, ये जो फाइव डी है किस तरीके से आपका स्प्लिट होगी इन क्रिस्टल फील्ड, है ना, इस ये किस तरीके से स्प्लिट होगी। इसके लिए आपको आइडिया ये होना चाहिए कि ये किस टाइप का केस है। तो student this is hole transition, आप इसको होल ट्रांजिशन के लिए नीचे इलेक्ट्रॉन तीन है तो this is the example of two hole transition. अगर ये टू होल ट्रांजिशन का केस है, अगर ये होता टू इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन का केस तो फिर तो हम नॉर्मल ट्रेंड से चलते, क्या क्या ट्रेंड आता, नीचे आ जाता फाइव टी टू जी और ऊपर आ जाता फाइव ई जी। अगर ये इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होता, टू इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन होता, बट स्टूडेंट यहां पे ये टू होल ट्रांजिशन है, इसलिए आपका यहां पे नीचे आ जाएगा फाइव ई जी, रिवर्स हो जाता, आप सभी को पता होगा, जिन भी स्टूडेंट ने इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा पढ़ा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में उनको पक्का पता है ये केस आपका टू होल ट्रांजिशन का है, इसलिए जो फाइव डी है वो आपका स्प्लिट होगी five E G and five T two G. अब इन्होंने सिंपल सा इतना पूछा था कि आप ग्राउंड स्टेट बता दीजिए क्या होगी, तो आप साफ साफ देख सकते हैं स्टूडेंट जो ग्राउंड स्टेट होगी that is five E G, that is five E G, because this is the example of two hole transition, because this is the example of two hole transition. तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था student, A is the correct answer, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ए आना था, वन मार्क्स का एमसीक्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। देखिए अगेन स्टूडेंट ये क्वेश्चन भी आपका वन मार्क्स का एमसीक्यू पूछा गया था और इस क्वेश्चन को मैं ये कहूंगा भाई इसमें हम ज्यादा कुछ कर नहीं सकते थे, है ना। ये क्वेश्चन है आपका मेन ग्रुप एलिमेंट्स का, इसमें कुछ ज्यादा समझाने का है नहीं, ये डायरेक्ट टू एक रिएक्शन आपसे पूछ लिए। तो हमेशा ऐसा नोटिस किया गया है स्पेशली गेट के एग्जाम में मेन ग्रुप एलिमेंट के क्वेश्चन अलग ही लेवल के आते हैं, है ना। आप कितना ही हार्ड वर्क कर लीजिए मेन ग्रुप में, गेट वाला एक दो क्वेश्चन ऐसा बना के देगा नहीं हो पाता है। इस एग्जाम में भी दो क्वेश्चन मेन ग्रुप से आए, दोनों ही अनयूजुअल क्वेश्चन थे, है ना, ऐसे क्वेश्चन थे याद रखने वाले क्वेश्चन थे। ये कह रहे हैं कि आपने रिएक्शन करवानी है एक्स सी एफ टू की, H N S O two F O का ट्वाइस इन दिस।
स्टूडेंट इसमें कुछ ज्यादा समझाने का है नहीं, ये डायरेक्ट रिएक्शन है, बुक्स में मेंशन आप देख सकते हैं। ये जरूर है कि एक एच एफ यहाँ से आपका निकलेगा, यहाँ से भी एच एफ निकल रहा है, बट अगर आप स्टैंडर्ड बुक देखेंगे जैसे अजय कुमार की जो बुक है वहां पे भी ये चीज मेंशन है, ये रिएक्शन स्पेशली मेंशन है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था दैट इज डी। इसमें मैं कुछ ज्यादा समझा नहीं पाऊंगा, है ना, जस्ट इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए तो ये आप कर पाते। जब आप एक्स सी एफ टू की रिएक्शन इसके साथ करवाते हैं, यहां से हाइड्रोजन और यहां से फ्लोरीन, है ना, ये दोनों निकलेंगे, एच एफ बाहर निकलेगा और ये वाला आपको कॉम्प्लेक्स देखने को मिलेगा। तो D is the correct answer. इसमें कुछ मैं ज्यादा समझा नहीं पाऊंगा। यस स्टूडेंट, अगेन जो क्वेश्चन है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से है, जेटीडी से क्वेश्चन है, जॉन टेलर डिस्टॉर्शन, बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट होता है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन है, एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन है। देखिए the complexes with distorted octahedral structure, भाई किसकी परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर नहीं होगी या फिर कौन जेटीडी शो करेगा, है ना। डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल पूछने का मतलब ये आपसे ये पूछ रहा कि इनमें से कौन जेटीडी शो करेगा, किसके अंदर जॉन टेलर डिस्टोर्शन पॉसिबल है। सबसे पहले आ जाइए भाई, ये वेनेडियम आपको नजर आ रहा है, वेनेडियम का कॉम्प्लेक्स, तो इसको मैं वेनेडियम प्लस थ्री बोल सकता हूं। अगर ये वेनेडियम प्लस थ्री है स्टूडेंट तो क्या बनने वाला, देखो भाई, अगर हम वेनेडियम की नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, साइंस टीचर वेरी, है ना, तो वो क्या, क्या आ जाता है बेसिकली आपका, ये आपका थ्री डी, ये आ जाता है थ्री डी एंड ये आपका आ जाता है फोर एस टू। अब यहां से अगर आपने तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, दो यहां से निकलेगा यार, तो ये बनेगा आपका थ्री डी टू। और अगर ये थ्री डी टू बना, ये सारे, अ, आपका ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है स्टूडेंट, तो आप देख सकते हैं जेटीडी क्या बोलता है, जेटीडी के लिए अनसिमेट्रिकल फिलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होनी चाहिए, है ना। ये जो टी टू जी है ये अनसिमेट्रिकल है यहाँ पे, ये रहा। तो इसका मतलब ये हो गया स्टूडेंट कि जो पहले वाला कॉम्प्लेक्स है अनसिमेट्रिकल टी टू जी है, इसलिए ये पक्का ही जेटीडी शो करेगा, इसके अंदर आपका पक्का ही जॉन टेलर डिस्टोर्शन पॉसिबल होगा। तो डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर पूछी थी, इसलिए हम बोलेंगे ए ऑप्शन तो पक्का ही सही होगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे। आयरन आपका प्लस थ्री हो जाता है स्टूडेंट। अगर आपका आयरन प्लस थ्री होता है इसका मतलब डी फाइव होता है, एंड यहाँ पे फ्लोरीन वीक फील्ड लिगेंड है, इसलिए ये आपका हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स रहा होगा। अगर हम हाई स्पिन की बात करें डी फाइव, तो उसमें दोनों के दोनों सिमेट्रिकल हो जाएंगे, एक दो तीन चार पांच, तो दिस इज टी टू जी भी सिमेट्रिकल हो गया, ईजी भी सिमेट्रिकल हो गया। अगर ये दोनों सिमेट्रिकल हो गए इसका मतलब इसके अंदर जेटीडी पॉसिबल नहीं होगा, इसका मतलब इसके अंदर जेटीडी पॉसिबल नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी के अंदर जेटीडी की कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है, ऑप्शन नंबर बी के अंदर जेटीडी की कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है, ये परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर रखेगा, ऐसा हम बोल सकते हैं, ऐसा हम बोल सकते हैं। अब आ जाइए हम ऑप्शन नेक्स्ट पे चलते हैं, सी ऑप्शन पे। ये आपका बेसिकली एम एन प्लस थ्री बनेगा, है ना, ये आपका एम एन प्लस थ्री बनेगा, और एम एन प्लस थ्री का मतलब होता है डी फोर।
एम एन प्लस थ्री का मतलब होता है डी फोर। आज चाहे आप इसको वीक फील्ड मान लो, सॉरी, चाहे आप इसको हाई स्पिन मान लो, चाहे आप इसको लो स्पिन मान लो, दोनों केस में, है ना, मान लेते हैं कि भाई एम एन है, फ्लोरीन वीक फील्ड लिगेंड है, हम हाई स्पिन ही मान लेते हैं, कोई भी स्पिन मान लीजिए, इजी अनसिमेट्रिकल हो गया, है ना। डी फोर वाला चाहे हाई स्पिन हो चाहे लो स्पिन हो, वो पक्का ही जेटीडी शो करता है, वो पक्का ही जेटीडी शो करेगा। इसलिए आप यहां से देख सकते हैं कि सी ऑप्शन भी आपका जेटीडी शो करेगा, सी ऑप्शन भी आपका जेटीडी शो करेगा। अगेन स्टूडेंट, अगर हम चलते हैं ऑप्शन नंबर डी की तरफ, तो यहां पे एफ ई प्लस टू नजर आ रहा है, है ना, यहां पे आपको एफ ई प्लस टू नजर आ रहा है। एफ ई प्लस टू का मतलब होता है डी सिक्स, एंड यहां पे जो strong field ligand C N है, तो डी सिक्स के साथ साथ ये क्या हो जाएगा, आपका लो स्पिन हो जाएगा, है ना। और अगर ये लो स्पिन हो गया फिर टी टू जी सिमेट्रिकल हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह, तो ये आपका आप देख सकते हैं टी टू जी सिमेट्रिकल हो गया। अगर टी टू जी सिमेट्रिकल हो गया, इसका मतलब इसके अंदर भी जेटीडी की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, इसका मतलब इसके अंदर भी जेटीडी की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बताइए किस किस की होगी, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number A and C, that is option number A and C. Simple question था, बहुत आसान क्वेश्चन था, आप इसको इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे अगर आपको जेटीडी का आइडिया होता। ये student again very simple question. देखिए एक बात और मैं, है ना, देखो इससे आपको एनालिसिस भी पता लगता जा रहा है। बायो Inorganic Chemistry GATE की बहुत इजी आती है, है ना। मैंने काफी, अ, साल पिछले सालों के सारे क्वेश्चंस है, बायो Inorganic Chemistry बहुत आर, आर इजी आएगी, मेन ग्रुप एलिमेंट्स जबरदस्त लेवल का आएगा, ये आपको आइडिया लग गया होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 23 आप देख सकते हैं, अगेन ये आपका 1 मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, 1 मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का। Among the following metalloproteins the pair non heme protein, इनमें से आपको बताना कि कौन से नॉन हेमे ग्रुप्स होंगे, कौन से नॉन हेमे प्रोटीन होंगे। भाई नॉन हेम, हेम प्रोटीन क्या होता है? देखिए पोरफायरिन जो लिगेंड होता है, अगर आप उसको पोरफायरिन लिगेंड के साथ आपने क्या किया, आयरन मेटल के सा-, को, के साथ कनेक्ट कर दिया, तो उसको हम हेमे ग्रुप या हेम ग्रुप बोलते हैं, एक ही बात है, ठीक है। तो स्टूडेंट आप सभी को पता होगा, हीमोग्लोबिन हो चाहे मो-, मायोग्लोबिन हो, दोनों के दोनों हेम, हेम ग्रुप प्रेजेंट होता है। हीमोग्लोबिन मायोग्लोबिन दोनों के अंदर हेम प्रोटीन प्रेजेंट होता है, ये नॉन हेमे नहीं है इसलिए इसको हटा दीजिए। हीमोसाइनिन पक्का ही नॉन हेमे होता है भाई, हीमोसाइनिन के अंदर आपको क्या नहीं दिखाई देगा, है ना, हीमोसाइनिन के अंदर पोरफायरिन लिगेंड नहीं होता है। कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, इसके अंदर भी कोई पोरफायरिन लिगेंड प्रेजेंट नहीं होता है, तो ये दोनों के दोनों पक्का ही नॉन हेमे प्रोटीन होंगे, ठीक है।
हेमरेथीन अगेन आप देखेंगे स्टूडेंट, ये भी नॉन हेमे प्रोटीन होता है। कार्बोनिक अनहाइड्रेज एंजाइम, इसके अंदर जिंक मेटल पाई जाती है, जिंक मेटल, और यहाँ पे भी पोरफायरिन लिगेंड आपको देखने को नहीं मिलता है। हीमोसाइनिन, हीमरेथिन नॉन हेमे प्रोटीन होते हैं। कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, कार्बोक्सी एनहाइड्रेज, ये दोनों भी नॉन हेमे प्रोटीन होते हैं, नॉन एंजाइम बोल सकते हैं आप इसको। तो अगेन आपसे नॉन हेमे पूछा था, इसलिए सी भी आएगा। हीमोसाइनिन, देखिए स्टूडेंट यहाँ पे आपसे क्या पूछा था, एक है हीमोसाइनिन, एक मिनट भाई थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ, नॉन हेमे, ठीक है। हीमोसाइनिन अगेन मैं ये कहूंगा, हीमोसाइनिन अगेन नॉन हेमे प्रोटीन होता है, पक्की सही बात है ये, but cytochrome P 450 is a haeme protein, ये आपका हेमे प्रोटीन होता है, इसके अंदर पोरफायरिन लिगेंड प्रेजेंट होता है। मायोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, साइटोक्रोम पी 450, ये सारे हेम प्रोटीन होते हैं। देखो इनसे पूछा था नॉन हेमे, ठीक है ये नॉन हेमे बट ये हेमे है, इसलिए ये ऑप्शन भी करेक्ट नहीं होगा, इसलिए ये ऑप्शन भी करेक्ट नहीं होगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था बी एंड सी, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था बी एंड सी। नॉन हेमे पूछे थे तो बी और सी आपका नॉन हेमे होंगे। बहुत सिंपल ये क्वेश्चन आपका था। ये स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 27 की बात करेंगे और थोड़ा सा ध्यान से इसको जरूर देखना पड़ेगा। अगेन पहले तो मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन अगेन 1 मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन था, 1 मार्क्स का एमएसक्यू। हालांकि क्वेश्चन का लेवल अच्छा है, बहुत स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो सकती थी। सबसे पहले आपको ये स्टेट गिवन है, इसके बारे में आपको देख के बता देना है। देखो स्टूडेंट, अगर हम बात करते हैं, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर गिवन है 4, स्पिन मल्टीप्लिसिटी डी, एंड ये नीचे दिया आपका फाइव बाई टू। इसको देख के आप ये बता सकते हैं कि स्पिन मल्टीप्लिसिटी 4 है तो स्पिन क्वांटम नंबर क्या रहा होगा। देखो स्पिन मल्टीप्लिसिटी किसके इक्वल होती है, two S plus one is equal to four put करेंगे तो जो स्पिन क्वांटम नंबर आ जाएगा that is three by two, that is three by two. अगर यहाँ पे आपका एल की वैल्यू मतलब डी जो है वो ये है, तो डी के लिए एल की वैल्यू क्या होती है, 2 होती है। और ये क्या हो गया आपका जे, ये क्या हो गया आपका J, that is five by two. तो सबसे पहला ऑप्शन चेक कीजिए, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बतानी थी किसके लिए, four D five by two state of an atom is and are. तो ये कह रहा है एल की वैल्यू 2, बिल्कुल सही है। एस की वैल्यू वन बाई टू होगी क्या, एस की वैल्यू वन बाई टू नहीं हो सकती, एस की वैल्यू वन बाई टू नहीं हो सकती, एस की वैल्यू होगी थ्री बाई टू, तभी जाके तो आपके पास जो स्पिन मल्टीप्लिसिटी वो 4 आई होगी, है ना, स्पिन मल्टीप्लिसिटी 4। अब देखिए बी ऑप्शन के ऊपर मैं स्टार लगा रहा हूं, अभी मैं आऊंगा उसके ऊपर। उसके बाद एक बार हम पहले सी ऑप्शन की तरफ चलते हैं। It splits into 5 levels in the presence of magnetic field. Student, this is incorrect. अगर आपने ESR.
है ना, इलेक्ट्रॉनिक स्पिन रेजोनेंस पढ़ा है, ईपीआर स्पेक्ट्रम पढ़ा है, वहां पे आपको पढ़ाया जाता है कि भाई कोई भी आपका जो ये स्टेट हो गया ये आपका फर्दर स्प्लिट हो जाती है in the presence of electric and magnetic field. तो मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में जब होती है तो आपको यहाँ पे जे की वैल्यू को कंसिडर करना होता है और कितनी, कितने में स्प्लिट होगी तो वो हम देखते हैं टू जे प्लस वन से। तो जे की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे फाइव बाई टू है एंड प्लस में वन करेंगे तो यहाँ पे ये जो स्प्लिट होती ना, ये वाली स्टेट या ये वाली जो टर्म स्प्लिट होती वो सिक्स लेवल्स में होती in the presence of magnetic field, इसलिए यहाँ पे फाइव दिया था, सी ऑप्शन को आप तुरंत एलिमिनेट कर सकते हैं। अब आते हैं एक बार हम डी ऑप्शन पे। ये कह रहा है it show spectral transition to this. भाई ये पूछ रहा है क्या यहाँ पे, ये बेसिकली ये पूछना चाह रहा है एग्जामिनर यहाँ पे कि हमारे पास एक four D five by two से क्या four P three by two वाला ट्रांजिशन पॉसिबल होगा, अलाउड होगा, यस और नो। देखिए इसके लिए हम सिलेक्शन रूल की बात करें, सबसे पहली चीज आपने देखनी होती है spin multiplicity, delta S is equal to zero होना चाहिए तो अलाउड होती है वो वाले ट्रांजिशंस। दूसरी बात जो डेल्टा एल होना चाहिए, इसके लिए एल की वैल्यू आपका टू आ रही है, इसके लिए एल की वैल्यू वन आ रही है, तो डेल्टा एल की वैल्यू वन आ रही है, तो ये आपका डिसमिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी अलाउड है। तो ये, ये ट्रांजिशन पॉसिबल हो सकता है, it's spectral transition to this. तो ये बात बिल्कुल सही लग रही है, ये बात बिल्कुल सही लग रही है। अब देखिए स्टूडेंट, अब जो ये वीडियो मैं बना रहा हूं तब तक फाइनल आंसर की नहीं आई है, बट टेंटेटिव आंसर की आ चुकी है गेट की, है ना। गेट का टेंटेटिव फर्स्ट आंसर की ऑफिशियल वो आ चुकी है और उस, उसमें इन्होंने जो है सत्ताईस, अ, नंबर क्वेश्चन का जो आंसर दिया है ना, that is B and D दिया है, बी एंड डी दिया है, बट मुझे बी करेक्ट लग नहीं रहा है, है ना, मुझे बी करेक्ट नहीं लग रहा है। हो सकता है फाइनल आंसर की में मॉडिफाइड होकर आंसर आ जाए, बट बी करेक्ट क्यों नहीं है वो देख लेते हैं। ये कह रहे हैं कि ये वाली जो टर्म है ना, ये वाली टर्म, ये it can originate from S one and P two electronic configuration, ये इससे ओरिजिनेट हुई है। तो मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है। कैसे आइए देखिए, अगर एस में एक इलेक्ट्रॉन भरे, एस के लिए जो, अ, यहाँ पे जीरो होता है पहली बात तो एक इलेक्ट्रॉन आपने यहाँ भरा, और पी की बात करें, पी में अगर दो इलेक्ट्रॉन भर देते हैं, देखिएगा पी में अगर दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं तो ये प्लस वन होता है, ये जीरो होता है, माइनस वन होता है, ठीक है। अब देखो अगर हमने ये वाली अरेंजमेंट की, इस वाली अरेंजमेंट से एल की वैल्यू टू नहीं आ सकती। देखो एल टू कैसे नहीं आ सकता, इसकी मल्टीप्लाई करोगे जीरो, इसकी मल्टीप्लाई करोगे वन, इस अरेंजमेंट से एल की वैल्यू वन आ रही है। अगर एल की वैल्यू वन है तो ये वाली पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात, अगर मैं बोलता हूं ठीक है, इससे स्पिन मल्टीप्लिसिटी जरूर मैच कर रही है, है ना। स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या आनी चाहिए, सॉरी स्पिन क्वांटम नंबर क्या आना चाहिए, थ्री बाई टू, वो मैच कर रहा है बट ये मैच नहीं कर रहा है, इसलिए ये पॉसिबल नहीं होगी। अच्छा, अब कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं सर ऐसा कर देते हैं ना, ऐसा करके देख लीजिए एक बार, पी में दो इलेक्ट्रॉन, ये जीरो, एंड ये प्लस वन, ये जीरो, ये माइनस वन, यहाँ पे एक भर दो, यहाँ पे आप दो भर दो, देखो एल आ तो गया टू, ठीक है, एल टू आ गया, नो प्रॉब्लम, एल टू आ गया, बट इससे अगर आप देखेंगे spin quantum number one by two आया, spin quantum number one by two आया। तो देख लो स्टूडेंट, मुझे नहीं लग रहा, और मैंने चेक भी करने की कोशिश की है कुछ स्टैंडर्ड बुक्स में, हालांकि एग्जैक्ट चीजें मेंशन नहीं थी, मुझे नहीं लगता it can originate from S one P two electronic configuration. तो मेरे हिसाब से मैं तो मना ही कर रहा हूं कि ये भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगी, बट जो गेट की फर्स्ट आंसर की आई है, है ना, ऑफिशियल, उसमें इसका आंसर बी और डी दिया है, बट मुझे नहीं लगता कि बी आपका यहाँ पे करेक्ट होगा, क्योंकि बी से हो नहीं सकती पॉसिबिलिटी। तो आप देख लें, आप अपने लेवल पे भी एक बार इसको चेक कर लीजिएगा। बाकी फाइनल आंसर की में जो भी आंसर होगा मैं मॉडिफाई करा दूंगा। मेरे हिसाब से इसका correct answer only D option आना चाहिए, ठीक है। तो इसको आप अपने हिसाब से भी एक बार देखिएगा और आपको क्या लगता है आप भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए जी आगे बात करते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, वन मार्क्स का N A T question, one marks का एन ए टी क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है भाई, इससे सिंपल क्या ही पूछा जा सकता है। Crystal field stabilization energy with delta O value is this in, आपको सी एफ एस सी बतानी है भाई। देखो कौन है ये, ये है आपका क्रोमियम प्लस थ्री, और क्रोमियम प्लस थ्री की अगर हम बात करते हैं तो वो क्या होगा भाई देखना, अगर हम क्रोमियम प्लस थ्री की बात करते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन तो एस वाला गया, फोर एस वाला, और दो इलेक्ट्रॉन तो डी थ्री आ गया, है ना। क्या आएगा स्टूडेंट, ये देख लीजिए क्या आने वाला है यहाँ पे, डी थ्री, एक दो तीन। और आप सभी को ये पता होगा अगर हम सी एफ एस सी निकालते हैं, सी एफ एस सी का फार्मूला क्या होता है भाई, तो होता है minus zero point four delta, minus zero point four delta O into में number of T two G electron, है ना। और इजी है नहीं इसलिए मैं इजी की बात कर नहीं रहा हूं यहाँ पे। तो ये हो गया आपका minus zero point four delta O, और यहाँ पे टी टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन है, तो ये आ गया minus one point two delta O. अब आपको ये बोल दिया गया है यहाँ, है ना, कि भाई वाई का मोड वाला आंसर बता देना, माइनस का कोई चक्कर ही नहीं रखना था। तो आपको सिंपली इतना करना था, वन, वन पॉइंट टू की मल्टीप्लाई कर देनी थी डेल्टा ओ की वैल्यू जो क्वेश्चन में गिवन है इक्कीस हजार छह सौ से। अगर इसको आप कैलकुलेट करते स्टूडेंट, है ना, इसकी आप कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा, एग्जैक्ट कैलकुलेशन मैं आपको बता देता हूँ, पच्चीस हजार नौ सौ बीस के करीब ऐसा कुछ था मेरे हिसाब से, पच्चीस हजार नौ सौ बीस, सॉरी, इक्कीस हजार छह सौ की मल्टीप्लाई मुझे करनी थी वन पॉइंट टू से, पच्चीस हजार नौ सौ बीस इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑफिशियल आंसर की में भी दिया गया था। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था स्टूडेंट, है ना, और आंसर आपसे सेंटीमीटर इनवर्स में ही पूछा था, अगर किलो जूल पर मोल में पूछता तो फिर हमें थोड़ा सा और यूनिट कन्वर्जन में ध्यान देना पड़ता। तो अगेन मैं कहूंगा बहुत सिंपल क्वेश्चन ये आपसे पूछा गया था, है ना। क्रोमियम प्लस थ्री जो होता है वो डी थ्री, यहाँ पे लो स्पिन हाई स्पिन का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, सिंपल सी कैलकुलेशन की एंड आपका करेक्ट आंसर आ गया पच्चीस हजार नौ सौ बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट।
ये क्वेश्चन भी आपका अगेन ऑर्गेनोमेटालिक्स केमिस्ट्री से था, OMC 18 इलेक्ट्रॉन रूल से रिलेटेड आप बोल सकते हैं, और ये भी आपका 1 मार्क्स का एनएटी टाइप का क्वेश्चन था। आपसे बोला गया number of metal metal bond, एक तो इस कॉम्प्लेक्स के लिए निकाल के बताओ वो एक्स है, और एक इस कॉम्प्लेक्स के लिए निकाल के बताओ वो वाई है, और ये मान लेना कि ये दोनों कंपाउंड 18 इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो करते हैं। तो अगर ये बात हम देखें स्टूडेंट, तो हमारे पास सिंपल सा फार्मूला होना चाहिए यहाँ पे, है ना। Number of metal metal bond निकालने का फार्मूला क्या होता है फॉर 18 इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्सेस के लिए, तो 18 इंटू में एन माइनस में टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, और इसको डिवाइड कर देंगे बेसिकली किससे, 2 से। इसको डिवाइड कर देंगे बेसिकली, अ, किससे, 2 से। तो अब देखें यहाँ पे अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट सबसे पहले एक्स वाले कॉम्प्लेक्स की, तो एक्स के लिए मेटल मेटल बॉन्ड कैसे निकालेंगे, तो 18 इंटू में 2 करेंगे क्योंकि 2 मोलिब्डेनम है, माइनस में देखो एक सीपी ये रहा, लेकिन ये हो जाएँगे 2 सीपी, सीपी का इलेक्ट्रॉन काउंट कितना होता है 5, 2 का 10 हो जाएगा। मोलिब्डेनम, मोलिब्डेनम कहां पे आता है, क्रोमाटन, क्रोमियम 6, 6 और 6 कितने हो जाएँगे 12, प्लस में 2 सीओ और 2 और आ जाएँगे, 4 सीओ हो गए 8, कितने हो गए भाई 8, तो कितना आ गया 30 आ जाएगा टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, और इसको डिवाइड कर देंगे 2 से। तो अगर हम देखें 36 माइनस 30 डिवाइड बाई 2 करोगे तो यहाँ पे number of metal metal bond कितना आ गया भाई 3, number of metal metal bond कितना आ गया पहले वाले कॉम्प्लेक्स में 3। अगेन देखिए स्टूडेंट ये 2 है यहाँ पे, इस पूरे कॉम्प्लेक्स का ट्वाइस है, 2 सीपी 10 हो गए, 2 मोलिब्डेनम 12 हो गए, 4 सीओ 8 हो गए इलेक्ट्रॉन काउंट। तो टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कितना हो गया यहाँ पे 30 हो गया। यहाँ पे पुट किया ये आ गया। अगर ऐसे ही हम वाई कॉम्प्लेक्स के लिए निकाल के देखते हैं तो वो कैसे निकलेगा, सबसे पहले 18 इंटू में 2 कर देंगे क्योंकि यहाँ पे भी 2 आयरन आपको नजर आ रहे हैं, 2 सीपी हो गया तो 10 है ना, इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ देख लीजिए, 2 सीपी का हो गया 10, प्लस में यहाँ पे आयरन है 2, तो 2 आयरन का भी वही हो जाएगा, आयरन का होता 8 16, कितने हो जाएँगे, एक का 8 होता 2 का 16, और ये कितना हो जाएँगे 6, कितने हो गए ये, ये आ गया आपका 32, ये क्या आ गया आपका 32, डिवाइड कर देंगे 2 से, तो 36 माइनस 32 4, और 4 को डिवाइड करेंगे 2 से तो कितना आ जाएगा 2। तो आपसे पूछा था x प्लस वाई की वैल्यू बताओ, तो x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी स्टूडेंट, x प्लस वाई की वैल्यू आ जाएगी आपका 5, और ऑफिशियल आंसर की में भी इसका करेक्ट आंसर 5 ही दिया गया था। तो अगेन मैं कहूँगा student this is simple question, ये कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था, आप इसको इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे, ठीक है। तो 5 is the correct answer, 1 marks NAT type question. Next देखिएगा भाई, अब हमारे 2 मार्क्स के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, है ना। ये हमारा 2 मार्क्स का एमसीक्यू क्वेश्चन है। अगेन देखिए स्टूडेंट, मैंने कहा ना मेन ग्रुप एलिमेंट के 2 क्वेश्चन पूछे, दोनों थोड़े से अनयूजुअल टाइप के क्वेश्चन। बोरेक्स का फार्मूला सभी को पता होगा, है ना। बोरेक्स जो होता है आपका N A two B four O seven dot H two O, है ना, डॉट टू एच टू ओ, ऐसा कुछ फार्मूला होता है। This is borax. अगर आपने इसकी रिएक्शन करवाई एन ए ओ एच प्लस में हाइड्रोजन परऑक्साइड, ठीक है, तो बोल रहे हैं कि आपको एक्स मिलेगा।
है ना, एक्स। और जब आप इस एक्स की रिएक्शन करवाते हैं ना किसके साथ, फिनाइल नाइट्राइल के साथ, तो आपको वाई मिलेगा। तो बताइए एक्स और वाई क्या होंगे। स्टूडेंट देखो, जब भी हम बोरेक्स की रिएक्शन, वैसे भी आप समझ सकते थे थोड़ा सा, अगर एच टू ओ टू दिया पर ऑक्साइड तो पॉसिबिलिटी कि यहाँ पे पर ऑक्साइड की फॉर्मेशन हो। तो स्टूडेंट ये जो एक्स बनता है ना, ये आपका बनेगा सोडियम पर ऑक्सो, सोडियम पर ऑक्सोबोरेट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसे? सोडियम पर ऑक्सोबोरेट, है ना। क्या बोलेंगे, इसका नाम जो बनता है, इसकी स्ट्रक्चर भी इंपॉर्टेंट हो सकती है, सोडियम पर ऑक्सोबोरेट करके इसको बोला जाता है, मेटाबोरेट या परऑक्सोबोरेट इस टाइप का ही बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ देखो, यहाँ आपको कोई परऑक्सी लिंकेज दिखाई नहीं दे रही, इसलिए हटा दो। यहाँ आपको कोई परऑक्सी लिंकेज नहीं दिखाई दे रही, इसलिए हटा दो। यहाँ आपको पक्का ही परऑक्सी लिंकेज दिखाई दे रही है और यहाँ पे भी आपको ये सेम नजर आ रहा है, ठीक है। तो एक्स तो बनेगा ये कि आपको यहाँ पे परऑक्सी लिंकेज देखने को मिलेगी, है ना। एक्स तो क्या बनेगा, आपको यहाँ पे परऑक्सी लिंकेज देखने को मिलेगी। तो ये कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर आ जाती है इनकी। अगर आप थोड़ा सा इसको देखते हैं, ओ ओ यहाँ पे इसी प्रकार ओ ओ, ये रहा आपका दो ओ टू हो गए ना। इसके अलावा इसके ऊपर आपने चार ओ एच लगा देने थे, एक ओ एच मान लो यहाँ पे आ गया, एक ओ एच यहाँ पे आ गया, एक ओ एच यहाँ पे आ गया, इस टाइप की कुछ इसकी स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। अब देखो ये क्या करता है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो परऑक्सी लिंकेज अवेलेबल है। ये परऑक्सी लिंकेज किसके, ऑक्सीडेशन के काम में आती है। तो ये क्या करती है ना, जो पी एच सी एन था उसको ऑक्सीडाइज कर देती, सी एन को, नाइट्राइल को ऑक्सीडाइज कर देगी अमाइड में। किसमें, अमाइड में करेगी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number C. इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number C. तो भाई इस ये, ये आपका याद रखने वाला क्वेश्चन अगेन, है ना, थोड़े बहुत, हाँ आप पहले दो ऑप्शन को थोड़ा बहुत तरीके से एलिमिनेट कर सकते थे अगर आपने ये चीजें पढ़ी हुई हैं। अगेन कहूंगा अनयूजुअल क्वेश्चन, जैसा कि हर साल, अ, मेन ग्रुप एलिमेंट्स के क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं गेट के अंदर, फिर भी इसका answer C is the correct answer और फाइनल आंसर की में भी यही दिया गया था। नेक्स्ट देखिएगा भाई, ये आपका E S R spectroscopy inorganic spectra से बड़ा सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था, टू मार्क्स का एमसीक्यू था ये भी। अगेन ये सिंपल क्वेश्चन मैं इसको कहूंगा, ये इसमें कोई ज्यादा टफ नहीं है। In the EPR spectrum of this आपको बताना है number of hyperfine splitting signal कितने आएंगे। तो ये अगेन सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो यहाँ पे देखो ये वेनेडियम, ये ऑक्सीजन और ये आपका सल्फेट। तो मैं अगर बात करूं इसकी, इसको एक्स मान लेता हूं, ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू का चार्ज होता है, सल्फेट के ऊपर माइनस टू का चार्ज होता है, ओवरऑल इस कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है। तो यहाँ पे वेनेडियम की जो ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी that is plus four. और जब हम वेनेडियम प्लस फोर की बात करते हैं स्टूडेंट, वेनेडियम प्लस फोर का मतलब होता है वन, है ना, डी के अंदर आपको वन दिखाई देगा, साइंस टीचर वेरी, ठीक है। तो दो वहां से गए, दो वहां से गए, डी के अंदर। तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आ गया यहां से, number of unpaired, unpaired electron आपको एक देखने को मिला।
अब देखो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक आ गया, तो नंबर ऑफ हाइपरफाइन स्प्लिटिंग का जो फार्मूला होता है, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो बात थी है ना, वो आपको कैपिटल आई की वैल्यू पता होना चाहिए, क्या होती है कैपिटल आई की वैल्यू। तो भाई अगर हम बात करते हैं ना वेनेडियम के लिए, वेनेडियम के लिए जो कैपिटल आई की वैल्यू होती है that is seven by two, that is seven by two. भाई मैंने ईपीआर के लेक्चर्स लिए थे, दो ही लेक्चर लिए, ज्यादा नहीं लिए, और उसमें मैंने काफी बार वेनेडियम की बात की थी। वैसे तो गिवन होता है, नेट में आता तो गिवन होता आई की वैल्यू सेवन बाई टू, बट यहाँ पे नहीं गिवन था, कोई बात नहीं। तो नंबर ऑफ हाइपरफाइन लाइंस का फार्मूला होता है टू एन आई प्लस में वन, है ना। तो टू एन आई प्लस में वन, टू एन का मतलब यहाँ पे एक ही वेनेडियम है, है ना, और आई की वैल्यू हो गई seven by two, and plus में क्या कर देंगे वन, प्लस में क्या कर देंगे वन। इसको अगर आप देखते हैं तो number of hyperfine splitting signal, number of hyperfine lines कितनी आ जाएंगी, एट। भाई ये आई की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, वैसे मेंशन होता था लेकिन मेंशन नहीं था तो पता होना चाहिए वेनेडियम के लिए कैपिटल आई, आई की वैल्यू सेवन बाई टू होती है। वेनेडियम यहाँ पे एक ही है, एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते फिर हमें मल्टीप्लाई करनी पड़ती उतने से ही, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number D. यहाँ पे हाइपरफाइन स्प्लिटिंग जो आएंगी that is eight, है ना, that is eight. Simple question था, अगेन आप इसको अटेम्प्ट कर सकते थे, ठीक है। यस अगेन ये आपका ऑर्गेनोमेटालिक ओएमसी से है, ये भी आपका टू मार्क्स का एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। अगेन सिंपल क्वेश्चन है ये, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल से रिलेटेड। आपको अलाइल की हेप्टासिटी बताई नहीं है और सीपी की, साथ में एनओ का बताना है लीनियर होगा या बेंट होगा। यहां पे एक वर्ड मेंशन कर दिया गया है student, that is thermodynamically stable complex. Thermodynamically stable complex का मतलब होता है वो एटीन इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो कर रहा है, है ना। तो आओ जी सबसे पहले देखो यहां पे क्या क्या आर यू है, है ना, ये क्या आपका are you, are you कहां था फेरस वाली में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए आठ, ठीक है। उसके बाद दो सी ओ का मतलब हो गया चार, दो सी ओ का मतलब हो गया चार, प्लस में इसको एन अलाइल है ना, मैं इसको एक्स मान लेता हूं, एक्स, ठीक है। और एन ओ का, अब एन ओ का भी मुझे नहीं पता, लेकिन देखो एन ओ में दो पॉसिबिलिटी। पहली बात तो इसको अठारह के इक्वल पुट करना है, किसके इक्वल, अठारह इलेक्ट्रॉन आने चाहिए। तो कैसे आ सकते हैं, देखो अलाइल की अगर बात करता हूं मैक्सिमम हेप्टासिटी थ्री हो सकती है, ठीक है। चलो हमने मान लिया थ्री, है ना, थ्री में आठ ऐड किए इलेवन, और इलेवन में जब आपने चार ऐड किए तो पंद्रह। अब हमें तीन और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो अगर मैं एनओ के यहां पे तीन इलेक्ट्रॉन पुट करता हूं तो भाई एनओ प्लस वन जब होता है ना, एनओ प्लस वन लीनियर होता है, और जब वो एनओ प्लस वन होता है तभी उसका इलेक्ट्रॉन काउंट थ्री होता है, तभी उसका इलेक्ट्रॉन काउंट थ्री होता है।
मेरे को इस कॉम्प्लेक्स को 18 इलेक्ट्रॉन रूल के पास लेके जाना था। आर यू का मुझे पता है आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो सी ओ लगे हुए हैं, चार हो गए, यानी कि मेरे पास बारह इलेक्ट्रॉन हो गए। अब मुझे छह की जरूरत है। छह कैसे आ सकते हैं? जब अलाइल की मैक्सिमम हेप्टासिटी यानी कि थ्री लूं, ठीक है, उसके बाद एनओ को प्लस वन लूं, एनओ को लीनियर लूं, तब जाके ये एटीन इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो करे। तो ये देखो, अगर हम बात करते हैं फर्स्ट में, फर्स्ट वाले में क्या होगा, ईटा थ्री होगा, बिल्कुल सही बात है। एनओ बेंट होगा क्या? ना, अगर एनओ बेंट होता फिर इसका एक इलेक्ट्रॉन काउंट होता, इसलिए इसको तो हटा दो इस ऑप्शन को। ईटा थ्री होगा और एनओ लीनियर होगा, यस ये हो सकता है। एनओ बेंट नहीं होगा फर्स्ट वाले केस में, ईटा वन नहीं होगा फर्स्ट वाले केस में। तो वैसे ही हमारा देखो सिर्फ एक कॉम्प्लेक्स को चेक करने से ही पता लग गया कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा बी, है ना। एक ही ऑप्शन चेक करने से पता लग गया कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा बी। बट भाई मैं अगेन आपको डिटेल सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे हैं तो इसके बारे में भी जरूर बताना चाहूंगा। तो देखिए यहाँ पे आर यू आ गया, आर you again आठ हो गए, आठ हो गए, ठीक है, प्लस में चार, आठ और चार बारह। अब देखो सीपी है यहाँ पे, सीपी साइक्लोपेंटाडाइनाइल, तो यहाँ पे इसकी मैक्सिमम हेप्टासिटी मैंने पांच मान ली, आठ और पांच तेरह और चार सत्रह। अब एनओ मुझे वन लेना पड़ेगा ताकि ये 18 इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो करे, और एनओ का अगर इलेक्ट्रॉन काउंट वन लिया इसका मतलब एनओ बैंट होगा, एनओ बैंट होगा। तो ये देखो ईटा फाइव हो गया और एनओ आपका बैंट होगा, ईटा फाइव हो गया एंड आपका बैंट होगा। तो स्टूडेंट अगेन मैं कहूंगा this is simple question. ऐसे भाई क्वेश्चन मैंने कोर्स में बहुत सारे करवाए हैं, नेट में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं बहुत बार। तो again this is very simple question, आप इसको इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे, इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं थी जो आपको समझ में ना आए। तो B is the correct answer for this question, B is the correct answer for this question. Yes student, ये ध्यान दीजिएगा भाई, ये आपका जो क्वेश्चन है ये भी स्ट्रक्चर, ठीक है, रिएक्शंस, ये भी आपका टू मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन था, सॉरी एमसीक्यू टाइप का ही क्वेश्चन था, टू मार्क्स का। अब यहाँ पे ध्यान से हमें ये समझना है, एक तो आपको ये इस इससे इसको इक्विलिब्रियम करके वन, फिर सीओ ऐड किया, ये टू आया। देखो सबसे पहले हम इसकी बात कर लेते हैं स्टूडेंट, इस वाले कॉम्प्लेक्स की, है ना। आप इसको ध्यान से देखिएगा, जब आपने R U P P H three C L इसकी रिएक्शन इसके साथ करवाई तो ऑप्शन आपको थ्री मिलेगा। तो ये this is the, इसको हम बोलते हैं फर्स्ट जनरेशन ग्रेब्स कैटालिसिस की जनरेशन। अगर आपको ग्रेब्स कैटालिसिस बनाना है तो उसकी जनरेशन का ये पार्ट होता है। आपको काफी रिसर्च पेपर है जहां पे आपको मिल जाएगा। देखिए अगेन ये सेम क्वेश्चन है, R U C L two P P H three का थ्राइस यहाँ पे दिया हुआ है, ट्वाइस भी आप लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। ये देखा आपने यहाँ से, तो यहाँ पे एक पी पी एच थ्री बाहर निकल जाएगा और ये वही सेम कॉम्प्लेक्स अगर आप देखेंगे तो रिंग ओपनिंग टेक प्लेस, यहां से ये रिंग ओपनिंग होती है, है ना। देखो ये ऊपर वाला कॉम्प्लेक्स डिफरेंट है, नीचे वाला कॉम्प्लेक्स डिफरेंट है। अगर हम देखें इसको फर्स्ट जनरेशन ग्रेब्स कैटालिसिस इसको बोला जाता है। दो ऑप्शन डी और सी, डी और बी ऑप्शन में देखिएगा, यहाँ पे थ्री मेंबर की रिंग को जो है रिंग ओपनिंग नहीं की गई है, ना ही यहाँ पे की गई है। इसलिए आप इन दोनों ऑप्शन को तुरंत हटा सकते हैं कि ना तो ये पॉसिबल होगा यहाँ पे, है ना, और ना ही ये पॉसिबल होगा। बी और डी ऑप्शन यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो सकते, ठीक है। अब ये फर्स्ट जनरेशन ग्रेब्स कैटालिसिस है, ठीक है, ये यहाँ पे बन सकता है ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, और ये अब यहाँ पे बन सकता है, ये भी ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और इन दोनों में डिफरेंस देखते हैं कि क्या आएगा, इन दोनों में से कौन सा आंसर आपका सही आने वाला है। देखिए स्टूडेंट, अगर हम देखें यहाँ पे इस और इस ऑप्शन में आपको क्या डिफरेंसेस नजर आ रहे हैं, देखा जाए तो देखो यहाँ पे अगर हम देखते हैं ये कॉम्प्लेक्स अभी भी 18 इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो कर रहा है, है ना, ये कॉम्प्लेक्स आपका 18 इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो कर रहा है। तो अगेन आपने क्या करवाना पड़ेगा, सीओ को कुछ नहीं करना है, अभी सीओ का कोई यूज नहीं है, आपको यहाँ पे हाइड्रोजन का इंसर्शन करवा देना कार्बोनिल के अंदर, है ना। इसके पास एक सी एच था, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि इसके पास सी एच टू था, है ना, सी एच टू और मतलब सी एच था यहाँ पे भी। तो अगर आपने एक हाइड्रोजन का यहाँ माइग्रेशन करवाया तो ये बनेगा आपका C H two C H two R. क्या बनेगा भाई, C H two C H two R बनेगा। और बी ऑप्शन अगर आप देखते हैं स्टूडेंट यहाँ पे तो दिस इज नॉट करेक्ट, मतलब सी ऑप्शन में यहाँ पे ए, इस तरीके से करवाया गया डबल बॉन्ड का, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। यहाँ पे आपको हाइड्रोजन का माइग्रेशन इसके अंदर करवाना था, हाइड्रोजन के माइग्रेशन से आपको C H two C H two R मिलेगा और उसके बाद यहाँ पे फिर आपने इंसर्शन करवा देना था सी ओ का, उसके बाद आपने यहाँ पे सी ओ का इंसर्शन करवा देना था। पहले सी ओ ऐड होता, सी ओ ऐड होने के बाद इंसर्शन हो गए, इस तरीके से आप इसको देखते तो फर्स्ट ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आएगा, है ना। थोड़ा सा अच्छा लेवल का क्वेश्चन था। अगेन स्टूडेंट देखो वही बात है, कंसेप्ट तो आने आने चाहिए लेकिन चीजें याद भी होनी चाहिए। जैसे ग्रेब्स कैटालिसिस में mechanism is not very much important, कोई खास मैकेनिज्म नहीं है। हाँ, इसको आप थोड़ा बहुत रिलेट कर सकते थे, बट इसमें अगेन आपको वही कंफ्यूजन होती है ना, वन टू इंसर्शन ज्यादा सही यहाँ पे रहता है ऑप्शन, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप इस क्वेश्चन को देखते, A is the correct answer, A is the correct answer. Two marks का एमसीक्यू, ये एक अच्छा क्वेश्चन हम बोल सकते हैं, यहाँ पे आपसे पूछा गया था। ये देखिएगा भाई, टू मार्क्स का इजी क्वेश्चन है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का, टू मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया है इनमें से कौन ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। देखो एफ ई सी एन, अगर आप इसको बना के भी देखते हैं, मान लो कि ये एक्स हो गया, ये आपका वाई हो गया, एसिटाइल एसिटोनेटो हो गया, ये बेसिकली है ना बाइडेंटेंट लिगेंड होते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आपने अक्सर इसके केस में देखे होंगे, F E E N three का थ्राइस एंड प्लस थ्री। तो ये भाई आपको ट्वेल्थ क्लास से पढ़ाने लग जाते हैं कि ये वाला कॉम्प्लेक्स, और जब आप इसके मिरर इमेज लेंगे नॉन सुपरइम्पोजिबल होते हैं, तो अगर बाइडेंटेंट लिगेंड है, नॉन सुपरइम्पोजिबल मिरर इमेज है, तो पक्का ही ऑप्टिकल एक्टिव होंगे, ऑप्टिकल एक्टिव ये भी होगा।
सिस वाला जो है, अगर आप इसका सिस बना के देखेंगे स्टूडेंट, ये आपका क्लोरीन यहाँ पे आ गया, यह वाला आपका क्लोरीन यहाँ पे आ गया, ये एन एन इथाइलिन डाइमिन यहाँ पे आ गया, सेम ये आपका इथाइलिन डाइमिन यहाँ पे आ गया। अगर आप इसकी सिस फॉर्मेट लेंगे तो इसकी मिरर इमेज नॉन सुपरइम्पोजिबल आएगी। सिस वाला ऑप्टिकल एक्टिव होता है लेकिन ट्रांस वाला ऑप्टिकल एक्टिव नहीं होता है। जब आप इसको ट्रांस बनाते हैं स्टूडेंट तो वहां पे आपको साफ साफ प्लेन ऑफ सिमेट्री नजर आ जाती है। मैं यहाँ पे आपको बनाने की कोशिश करता हूँ, है ना। यहाँ पे आपका ये क्लोरीन आ गया, यहाँ पे आपका ये क्लोरीन आ गया, ये आपका इथाइलिन डाइमिन यहाँ पे आ गया और सेम यहाँ पे इथाइलिन डाइमिन यहाँ पे आ गया। तो अगर देखो आप यहाँ से आप देखते हैं प्लेन ऑफ सिमेट्री जा रही है, तो इसकी इमेज आपको यहाँ पे दिखाएगी। तो इसके अंदर आपका पीओएस प्रेजेंट होती है। अगर इसके अंदर ये पीओएस प्रेजेंट है तो ये फिर आपका ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका? ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। And again student D option भी आपका ऑप्शन नंबर ए जैसा ही है, तो यहाँ पे भी आपको, अ, नॉन सुपरइम्पोजिबल मिरर इमेज देखने को मिलेगी। इसलिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा that is option number A B D. Option number A B D is the correct answer. ये स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 50 देखिए, और ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, है ना, अ, Inorganic Chemistry के पार्ट का। तो ये अगेन 2 मार्क्स का एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, 2 मार्क्स का। देखो यहाँ पे ये जो निकल के आ रहा है that is F E plus two. क्या निकल के आ रहा है भाई ये आपका? ये आपका एफ ई प्लस टू निकल के आ रहा है। और एफ ई प्लस टू की बात करें तो ये डी सिक्स, और डी सिक्स के साथ साथ ये आपका लो स्पिन भी है। डी सिक्स के साथ साथ ये आपका लो स्पिन भी है, है ना, क्योंकि C N strong field ligand होता है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए 1 2 3 4 5 6, देखो सबसे पहला आइडिया जो आप यहाँ पे ले सकते हैं, आपसे अलाउड ट्रांजिशंस पूछे थे कौन कौन से होंगे। सबसे पहला मैंने यहाँ पे देखा जो स्पिन क्वांटम नंबर है that is 0। अगर स्पिन क्वांटम नंबर 0 है तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी जो कि आपका टू एस प्लस वन होती है तो वो क्या आ जाएगी भाई, यहाँ पे 1 आ जाएगी। स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या आएगी, 1। पहली चीज जो आपको यहाँ पे नोटिस करनी थी that is spin multiplicity आएगी 1। क्या आएगी? स्पिन मल्टीप्लिसिटी 1। यहाँ तो 5 और 3 दे रखा है, हटा दो। यहाँ तो फाइव टी टू जी दे रखा है, हटा दो। यहाँ पे भी 1 है, 1 2। अब देखो इनमें बड़ा सिंपल होता है देखना भाई, 1 से 1 स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम है, 1 से 1 स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम है। ये आपका ए, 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 ए वन जी है, ये आपका टी वन जी है। तो यहाँ पे भी आ, अब अगर आप देखेंगे डिसमेट्री पॉइंट ऑफ व्यू से तो वेरी कर जाएंगी चीजें। तो यहाँ पे स्पिन मल्टीप्लिसिटी से ही आप देख सकते थे कि बी एंड सी ये दोनों ट्रांजिशंस आपका अलाउड होंगे, बी और सी ट्रांजिशंस आपका अलाउड होंगे। तो सिंपली आप स्पिन मल्टीप्लिसिटी से देख के ये चीजें बता सकते थे। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था that is option number B and C. तो भाई ये हमारा पार्ट वन था GATE 2024, GATE 2024 के Inorganic Chemistry के जो क्वेश्चंस आए थे सारे टाइप के एमएसक्यू, एनएटी, एमसीक्यू सब टाइप के मैंने आपको करवाया। नेक्स्ट पार्ट में हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के solutions डिस्कस करेंगे। होप कि ये सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर भी किसी क्वेश्चंस में आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, और अगर आप हमारे पेड सब्सक्राइबर हैं ऐप पे तो हमारे हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और भाई जो भी स्टूडेंट GATE 2025 की तैयारी करना चाहते हैं, नेट की तैयारी करना चाहते हैं, एक बार ऐप को जरूर डाउनलोड करो, आप डेमो लेक्चर्स देखिए, अच्छा लगता है तो आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.